बच्चों, इसके पहले हमने पहला पार्ट पढ़ा था और दूसरा पार्ट पढ़ा था, जो पृष्ठ संख्या ग्यारह तक था। अब आज हम पढ़ने जा रहे हैं पार्ट तीन और ये कोशिश करेंगे कि इसी पार्ट में ये जो पार्ट है समाप्त हो जाए। तो यशोधर बाबू किस तरह से मानसिक द्वंद्व से गुजर रहे हैं, ये आपने इसके पार्ट वन और पार्ट टू में देखा, और किस तरह से वो आधुनिक जो संस्कृति है उसको नहीं अपनाना चाहते हैं, लेकिन अंग्रेजी बोलना उनको अच्छा लगता है, ये भी आपने देखा। चलिए आगे बढ़ते हैं अब इसमें कि प्रवचन सुनने के बाद यशोधर बाबू सब्जी मंडी गए। यशोधर बाबू को अच्छा लगता अगर उनके बेटे बड़े होने पर अपनी तरफ से यह प्रस्ताव करते कि दूध लाना, राशन लाना, सी जी एच एस डिस्पेंसरी से दवा लाना, सदर बाजार जाकर दालें लाना, पहाड़गंज से सब्जी लाना, डिपो से कोयला लाना, ये सब काम आप छोड़ अब हम कर दिया करेंगे। एक आध बार बेटों से खुद उन्होंने ही कहा, तब वे एक दूसरे से कहने लगे कि तू किया कर, तू क्यों नहीं करता। इतना कोहराम मचा और लड़कों ने एक दूसरे को इतना ज़्यादा बुरा भला कहा कि यशोधर बाबू ने इस विषय को उठाना भी बंद कर दिया। जब से बेटा विज्ञापन कंपनी में बड़ी नौकरी पर गया है, तब से बच्चों का इस प्रसंग में एक ही वक्तव्य है, बब्बा हमारी समझ में नहीं आता कि इन कामों के लिए आप एक नौकर क्यों नहीं रख लेते। तो ये अभी इसके पहले जो दो तीन लाइन ऊपर आपने देखा कि अक्सर घर में ऐसा होता है जब एक हम उम्र बच्चे होते हैं और माँ बाप कोई काम कहते हैं तो आ, वो कहते हैं कि मैं नहीं करूँगा, वो करेगा, वो क्यों नहीं कर लेता, वो बाज़ार चला जाए, ये चला जाए। तो इस तरह के जो सामान्य परिवार में होता है वो लेखक ने यहाँ पे प्रदर्शित किया है। और साथ ही साथ बच्चे जब कमाने लगे हैं तो अब ये कहते हैं कि पापा आप जो है नेक नौकर क्यों नहीं रख लेते हैं, और ईजा को भी आराम हो जाएगा। ईजा मतलब माता जी को। कमाऊ बेटा नमक छिड़कते हुए ये भी कहता कि नौकर की तनख्वाह मैं दे दूंगा। यशोधर बाबू को यही समहाउ इम्प्रॉपर मालूम होता है कि उनका बेटा अपना वेतन उनके हाथ में नहीं रखे। यह सही है कि वेतन स्वयं बेटे के अपने हाथ में नहीं आता, अकाउंट ट्रांसफ़र द्वारा बैंक में जाता है, लेकिन क्या बेटा बाप के साथ जॉइंट अकाउंट नहीं खोल सकता था? झूठे मुंह से ही सही एक बार ऐसा कहता तो। इस पर बेटे का अपने वेतन को अपना समझते हुए बार बार कहना कि यह काम मैं अपने पैसे से करने को कह रहा हूँ, आपके से नहीं जो आप नुक्ताचीनी करें। यहाँ पर देखिए एक जो पिता है उसका दर्द यहाँ पर छलक रहा है। हमारी भारतीय संस्कृति में ऐसा होता है, हमारे समाज में ऐसा होता है। और ये माना जाता था देखिए कि जब जो है कोई पहली तनख्वाह कमा के लाता था तो जो उनकी माँ है या पिताजी हैं उनके हाथ में वो उनको देता था, वो एक आदर और सम्मान होता था। लेकिन आजकल यशोधर बाबू कह रहे हैं कि इनकी तनख्वाह जो है वो बैंक में आती है और ये बैंक में ही से ही पैसा आता है, मुझे तो कुछ देते नहीं, और ऊपर से कुछ ऐसी बातें कह देते हैं जिससे उनके दिल को बहुत ज़्यादा दुख होता है। तो इसी तरह से देखिए कहानी आगे बढ़ती है कि इस क्रम में बेटे ने पिता का यह क्वार्टर तक अपना बना लिया है, अपना वेतन अपने ढंग से वो इस घर पर खर्च कर रहा है।
कभी कारपेट बिछवा रहा है, कभी पर्दे लगवा रहा है नए नए ढंग के अपने काम करवा रहे हैं, कभी सोफ़ा आ रहा है, कभी डाला न डनलप वाला डबल बेड और सिंगार मेज, कभी टीवी, कभी फ्रिज, क्या हुआ वो? और ऐसा भी नहीं कहता कि लीजिए पिताजी, मैं आपके लिए ये टीवी ले आया। कहता यही है कि मेरा टीवी है, समझे, इसे कोई न छुआ करे, क्वार्टर ही उसका हो गया। ये अच्छी रही। अब इनका एक नौकर भी रखो घर में, इनका नौकर होगा तो इनके लिए ही होगा, हमारे लिए तो क्या होगा। ऐसा समझते हैं यशोधर बाबू घरवाली को। काम सब अपने हाथ से ठीक ही होते हैं, नौकरों को सौंपा, कारोबार चौपट हुआ। ऐसी मान्यता रही है कि नौकर के भरोसे कोई काम जो है नहीं छोड़ा जा सकता है। देखिए जीवन मूल्य भी है यहाँ पर निहित है कि आप किसी अन्य के भरोसे अपना व्यापार या अपना घर परिवार नहीं छोड़ सकते हैं, नहीं तो वो बर्बाद हो सकता है। कहते हैं यशोधर बाबू, पत्नी सुनती है मगर नहीं सुनती, सुनती है मगर नहीं सुनती का मतलब उनके सम्मान इतना करती है कि बात सुन लेती है, लेकिन उस बात पर ज़्यादा गौर नहीं करती है, क्योंकि उनको पता है कि मेरे जो पति हैं वो पुराने ख्यालों के हैं। पर सुनकर अब चिढ़ती भी नहीं है। सब्जी का झोला लेकर यशोधर बाबू खुदी हुई सड़कों और टूटे हुए क्वार्टरों के मलबे से पटे हुए लानों को पार करके स्क्वायर के उस कोने में पहुंचे जिसमें तीन क्वार्टर अब भी साबुत खड़े हुए थे। उन तीन में से कुल एक को अब तक एक सिलसिला आबाद किए हुए है। बाहर बदरंग दख्ती में उनका नाम लिखा है, वाई डी पंत। इस क्वार्टर के पास पहुंचकर आज वाई डी पंत को पहले धोखा हुआ कि किसी गलत जगह आ गए हैं। क्वार्टर के बाहर एक कार थी, कुछ स्कूटर, मोटरसाइकिल, बहुत से लोग विदा ले रहे थे। बाहर बरामदे में रंगीन कागज़ की झालरें और गुब्बारे लटके हुए थे और रंग बिरंगियाँ रोशनियाँ जली हुई थीं। फिर उन्हें अपना बड़ा बेटा भूषण पहचान में आया, जिसके कार में बैठा हुआ कोई साहब हाथ मिला रहा था और कह रहा था, give my warm regards to your father. Yashodhar Babu ठिठक गए। उन्होंने अपने से पूछा, क्यों आज मेरे क्वार्टर में ये क्या हो रहा होगा? इसका जवाब भी उन्होंने अपने को दिया, जो करते हैं ये लौंडे मोंडे, इनकी माया यही जाने। अब यशोधर बाबू का ध्यान इस ओर गया कि इनकी पत्नी और लड़ उनकी बेटी भी कुछ मेम साहबों को विदा करते हुए बरामदे में खड़ी हैं। लड़की जीन और बगैर बाँह का टॉप पहने हैं। यशोधर बाबू उसमें कई मर्तबा कह चुके हैं कि तुम्हारी ये पतलून और सैंडो बनने वाली ड्रेस मुझे तो समहाउ इम्प्रॉपर मालूम होती है, लेकिन वो भी ज़िद्दी ऐसी है कि इसे ही पहनती है और पत्नी भी उसी की तरफदारी करती है। कहती है वो सिर पर पल्लू वल्लू मैंने कर लिया बहुत तुम्हारे कहने पर, समझे, मेरी बेटी वही करेगी जो दुनिया कर रही है। पुत्री का पक्ष लेने वाली ये पत्नी इस समय ओंठों पर लाली और बालों पर खिजाब लगाए हुए थी, जबकि ये दोनों ही चीज़ें यशोधर बाबू को समहाउ इम्प्रॉपर ही मालूम होती हैं। उन्हें अच्छा नहीं लगता कि उनकी जो पत्नी है वो इस तरह से ढाई लगाएं और गहरी गहरी लाली लगाएं, क्योंकि वो सोचते हैं कि ये दिखावा नहीं होना चाहिए ज़िंदगी में। खैर, तो आधुनिक किस्म के अजनबी लोगों को भीड़ देखकर यशोधर बाबू अंधेरे में ही दुबके रहे। उनके बच्चों को इसलिए शिकायत है कि बब्बा तो एलडीसी टाइपों से ही मिक्स करते हैं। जब कार वाले लोग चले गए तब यशोधर बाबू ने अपने क्वार्टर में कदम रखने का साहस जुटाया। भीतर अब भी पार्टी चल रही थी। उनके पुत्र पुत्रियों के कई मित्र तथा उनके कुछ रिश्तेदार जमे हुए थे। अब इसके बाद देखिए क्या होता है कि उनके बड़े बेटे ने झिड़की सी सुनाई, बब्बा आप भी अत करते हैं, सिल्वर वेडिंग के दिन साढ़े आठ बजे घर पहुंचे हैं, अभी तक मेरे बास आपकी राह देख रहे थे। हम लोगों के यहाँ सिल्वर वेडिंग कब से होने लगी है? यशोधर बाबू ने शर्मीली हंसी हंस दी। जब से तुम्हारा बेटा डेढ़ हजार माहवार कमाने लगा तब से। यह टिप्पणी थी चंद्रदत्त तिवारी की, जो इसी साल एस ए एस पास हुआ है और दूर के रिश्तेदार से यशोधर बाबू का भांजा लगता है। यशोधर बाबू को अपने बेटों से तमाम तरह की शिकायतें हैं, लेकिन कुल मिलाकर उन्हें यह अच्छा लगता है कि लोग बाग उन्हें ईर्ष्या का पात्र समझते हैं। भले ही उन्हें भूषण का गैर सरकारी नौकरी करना समझ में न आता हो, तथापि वो ये बखूबी समझते हैं कि इतनी ज़्यादा छोटी उम्र में डेढ़ हज़ार माहवार प्लस कन्वेंस अलाउंस एंड तुम्हारा अदर पर्क्स पा जाना कोई मामूली बात नहीं है। इसी तरह भले ही यशोधर बाबू ने बेटों की खरीदी हुई हर नई चीज़ के संदर्भ में यही टिप्पणी की हो कि ये क्या हुई, समहाउ मेरी तो समझ में आता नहीं, इसकी क्या ज़रूरत थी, तथापि उन्हें कहीं इस बात से थोड़ी खुशी भी होती है कि इस चीज़ के आ जाने से उन्हें नए दौर के निश्चय ही गलत मानकों के अनुसार बड़ा आदमी मान लिया जा रहा है। कहने का तात्पर्य ये है कि वो भले ही जो बच्चे आधुनिक कार्य कर रहे हैं, फैशन में जी रहे हैं, उनसे उनकी बात नहीं मानते हैं, लेकिन जब वो उनको अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ रहे हैं, पैसा कमा रहे हैं और अच्छे अच्छे सामान घर में ला रहे हैं और उनको भी लगता है कि जब मेरे बेटे आगे बढ़ रहे हैं तो उनको घर मतलब उनके हृदय में, उनके मन में खुशी हो रही है। ऐसा नहीं कि उनको मन में खुशी नहीं हो रही है, ये खुशी हो रही है। मिसाल के लिए बताते हैं कि जब बेटों ने गैस का चूल्हा जुटाया तब यशोधर बाबू ने उसका विरोध किया और आज भी वो यही कहते हैं कि इस पर बनी रोटी मुझे तो समहाउ रोटी जैसी लगती नहीं। तथापि वो जानते हैं गैस ना होने पर वो इस नगर में चपरासी श्रेणी के मान लिए जाते। इसी तरह फ्रिज के संदर्भ में आज भी यशोधर बाबू यही कहते हैं कि मेरे समझ में आज तक ये नहीं आया कि इसका फ़ायदा क्या है। बासी खाना खाना अच्छी आदत नहीं ठहरी और ये ठहरा इसी काम का कि सुबह बना के रख दिया और शाम को खाया, इसमें रखा हुआ पानी भी मेरे मन तो आता नहीं भाई, ठीक है, गला पकड़ लेता है। कहते हैं मगर इस बात से संतुष्ट होते हैं कि घर आए साधारण हैसियत वाले मेहमान इस फ्रिज का पानी पीकर अपने को धन्य अनुभव करते हैं। कहने का तात्पर्य ये है कि जो उनके रिश्तेदार हैं, जो जो या जो उनके मित्रगण हैं, ऐसे जो लोग मतलब उतना इनकम नहीं है उनके पास, आए नहीं है, गांव से आ रहे हैं कोई, तो अगर वो फ्रिज का पानी मिल जाता है तो उनके लिए बहुत बड़ी बात होती है कि वाह ठंडा पानी मिल गया है।
तो इससे उनकी जो इमेज है वो बढ़ जाती है, उनका सम्मान बढ़ जाता है। तो अपनी सिल्वर वेडिंग की ये भव्य पार्टी भी यशोधर बाबू को समहाउ इम्प्रॉपर ही लगी, क्योंकि वो सिल्वर वेडिंग वगैरह पार्टी देना नहीं चाहते थे। तथापि उन्हें इस बात से संतोष हुआ कि जिस अनाथ यशोधर के जन्मदिन पर कभी लड्डू नहीं आए, जिसने अपना विवाह भी कोऑपरेटिव से दो चार हज़ार कर्जा निकाल कर किया, बगैर किसी खास धूमधाम के, उसके विवाह की पच्चीसवीं वर्षगांठ पर केक, चार तरह की मिठाई, चार तरह की नमकीन, फल, कोल्ड ड्रिंक्स, चाय, सब कुछ मौजूद है। यानी आज उनकी हैसियत बदल चुकी है। गिरीश बोला, मुझे आज सुबह बैठे बैठे याद आया कि आपकी शादी 6 फरवरी सन सैंतालीस को हुई थी और इस हिसाब से आज उसे 25 साल पूरे हो गए हैं। मैंने आपके दफ्तर फ़ोन किया, लेकिन शायद आपका फ़ोन ख़राब था। तब मैंने भूषण को फ़ोन किया। भूषण ने कहा, शाम को आ जाइए, पार्टी करते हैं। मैं अपने बॉस को भी बुला लूँगा इसी बहाने। गिरीश यशोधर बाबू की पत्नी का चचेरा भाई है, बड़ी कंपनी में मार्केटिंग मैनेजर है और इसकी सहायता से ही यशोधर बाबू के बेटे को अपना यह संपन्न साला समहाउ भयंकर ओछाट यानी ओछेपन का धनी मालूम होता है। उन्हें लगता है कि इसी ने भूषण को बिगाड़ दिया है। कभी कहते हैं, ऐसा तो पत्नी बरस पड़ती है, जिंदगी बना दी तुम्हारे सेकंड क्लास बीए बेटे की, कहते हो बिगाड़ दिया। भूषण ने अपने मित्रों सहयोगियों का यशोधर बाबू से परिचय कराना शुरू किया। उनकी many happy returns of the day का थैंक यू कहकर जवाब देते हुए जिन लोगों का नाम पहले बता दिया गया हो उनकी ओर Y D Pant home ministry Bhushan father कहकर स्वयं हाथ बढ़ाते हुए यशोधर बाबू ने हरचंद यह जताने की कोशिश की कि भले ही वो संस्कारी कुमाऊनी हैं, तथा भी विलायती रीति रिवाज से भी भली भांति परिचित हैं। यानी वो अब ये बताना चाहते हैं कि I am Y D Pant, yes, home ministry, Bhushan father, इस तरह से अपना अंग्रेजी में अपना परिचय देते हैं, अपना महत्व बताते हैं। ये एक तरह से अगर कहा जाए तो उनको कहीं ना कहीं ये भाव है कि लोग मुझे ऐसा समझते हैं कि मैं देहाती हूँ, मैं जो है पुरानी परंपराओं का, पुरानी विचारधाराओं का समर्थक हूँ, इसलिए वो ऐसा कार्य करते हैं, अंग्रेजी बोलने का प्रयास करते हैं। किशन दा कहा करते थे कि आना सब कुछ चाहिए, सीखना हर एक की बात ठहरी, लेकिन अपनी छोड़नी नहीं हुई। टाई सूट पहनना आना चाहिए, लेकिन धोती कुर्ता अपनी पोशाक है, यह नहीं भूलना चाहिए। अब बच्चों ने एक और विलायती परंपरा के लिए आग्रह किया, यशोधर बाबू अपनी पत्नी के साथ केक काटें। घर वाली पहले थोड़ा शर्माई, लेकिन जब बेटी ने हाथ खींचा तब उसे केक के पीछे जा खड़ी होने में कोई हिचक नहीं हुई। वहीं से उसने पति को भी पुकारा। यशोधर बाबू को केक काटना बचकानी बात मालूम हुई। बेटी उन्हें लगभग खींच कर ले गई। यशोधर बाबू ने कहा, somehow I don't like all this, लेकिन एनीवे उन्होंने केक काट ही दिया। गिरीश ने उनकी यह अनमनी किंतु संतुष्ट छवि कैमरे में कैद कर ली। यानी अंदर ही अंदर वो खुश हो रहे हैं कि चलिए मेरी सिल्वर वेडिंग मनाई जा रही है।
अब पति पत्नी से कहा गया कि वे केक से मुंह मीठा करें एक दूसरे का। पत्नी ने खा लिया, मगर यशोधर बाबू ने इनकार कर दिया। उनका कहना था कि मैं केक खाता नहीं, इसमें अंडा पड़ा होता है। उन्हें याद दिलाया गया कि अभी कुछ वर्षों पहले तक आप मांसाहारी थे, एक टुकड़ा का केक खा लेने में क्या हो जाएगा, लेकिन वो नहीं माने। तब उनसे अनुरोध किया गया कि लड्डू ही खा लें। भूषण के एक मित्र ने लड्डू उठाकर उनके मुंह में ठूसने का यत्न किया, लेकिन यशोधर बाबू इसके लिए भी राजी नहीं हुए। उनका कहना था कि मैंने अब तक संध्या नहीं की है। इस पर भूषण ने झुंझलाकर कहा, तो बब्बा पहले जाकर संध्या कीजिए, आपकी वजह से हम लोग कब तक रुके रहेंगे। जबकि यशोधर बाबू असल में छिपना चाह रहे थे। नहीं नहीं नहीं, आप सब लोग खाइए, यशोधर बाबू ने बच्चों के दोस्तों से कहा, please go ahead, no formality. ठीक है। तो यशोधर बाबू ने आज पूजा में कुछ ज़्यादा ही देर लगाई, इतनी देर कि ज़्यादातर मेहमान उठकर चले जाएं। उनकी पत्नी, उनके बच्चे बारी बारी से आकर झांकते रहे और कहते रहे, जल्दी कीजिए, मेहमान लोग जा रहे हैं। शाम की पंद्रह मिनट की पूजा को लगभग पच्चीस मिनट तक खींच लेने के बाद भी जब बैठक से मेहमानों की आवाज़ें आते सुनाई दी, तब यशोधर बाबू पद्मासन साध कर ध्यान लगाने बैठ गए। वो चाहते थे कि उन्हें प्रकाश का एक नीला बिंदु दिखाई दे, मगर उन्हें किशनदा दिखाई दे रहे थे। प्रकाश का नीला बिंदु दिखाई देने का मतलब ये है कि वो पूर्णतया से ध्यान में लीन होकर के जो यहाँ पे चहल पहल थी उससे दूर जाना चाहते थे, शांति में रहना चाहते थे, लोगों के सामने नहीं पड़ना चाह रहे थे। तो इस तरह से, लेकिन जब वो इनसे दूर जाना चाह रहे थे और आंख बंद कर रहे थे तो उनको किशनदा दिखाई पड़ रहे थे, क्योंकि उनके विचारों में, उनके संस्कारों में किशनदा का गहरा प्रभाव था और आज उनकी कमी भी उनको खल रही थी। तो यशोधर बाबू किशनदा से पूछ रहे थे कि जो हुआ होगा से आप कैसे मर गए। किशनदा कह रहे थे कि भाऊ, सभी जन इसी जो हुआ हो से मरते हैं, गृहस्थ हो, ब्रह्मचारी हो, अमीर हो, गरीब हो, मरते जो हुआ होगा से ही हैं। जो हुआ होगा का मतलब पता नहीं कौन सा कारण रहा होगा, कैसे, किस वजह से उनकी कैसे मृत्यु हो गई, कोई जान नहीं पाता। तो यहाँ पर एक दर्शन है, जीवन दर्शन है कि आज तक देखिए, चाहे कोई बीमारी के कारण किसी की मृत्यु हो या कोई किसी के घर परिवार में सही देख रेख ना हो, किसी इसकी वजह से हो या प्राकृतिक मृत्यु हो, लेकिन रिटायरमेंट होने के बाद वृद्धावस्था में किसकी मृत्यु कैसे होती है भला कौन जान पाता है, किस ढंग से हो रहा है, कैसे प्राण निकलता है, आज तक प्राण निकलते हुए किसी ने नहीं देखा। इसीलिए किशनदा कहते हैं कि जो है सब जो हुआ होगा से ही मरते हैं। हाँ हाँ, शुरू में और आखिर में सब अकेले ही होते हैं। ये मूल जीवन दर्शन इस पाठ में बताया गया है कि जन्म व्यक्ति अकेला लेता है और मृत्यु भी उसकी अकेले ही होती है। ठीक है, अपना कोई नहीं ठहरा दुनिया में, बस अपना नियम अपना हुआ, अर्थात जो सिद्धांत से आपने जीवन बिताया है वही आपका अपना हुआ। यशोधर बाबू ने पाजामा कुर्ते पर ऊनी ड्रेसिंग गाउन पहने, सिर पर गोल बिलायती टोपी, पाँव में देशी खड़ाऊं और हाथ में ठंडा धारण किए हुए इस किशनदा से अकेलेपन के विषय में बहस करनी चाहिए, उनका विरोध करने के लिए नहीं, बल्कि बात कुछ और अच्छी तरह समझने के लिए। हर रविवार किशनदा शाम को ठीक चार बजे यशोधर बाबू के घर आया करते थे। उनके लिए गरम गर्मा गर्म चाय बनवाई जाती थी। उनका कहना था कि जिसे फूंक मार कर ना पीना पड़े, वो चाय कैसी। चाय सुड़कते हुए किशनदा प्रवचन करते थे और यशोधर बाबू बीच बीच में शंकाएं उठाते थे। इस तरह से लगाव जुड़ाव किशनदा का यशोधर बाबू से रहा। यशोधर बाबू को लगता है कि किशनदा आज भी मेरा मार्गदर्शन कर सकेंगे और बता सकेंगे कि मेरे बीवी बच्ची जो कुछ भी कर रहे हैं उसके विषय में मेरा रवैया क्या होना चाहिए। लेकिन किशनदा तो वही अकेलेपन का खटरा गला अपने पर आमादा से मालूम होते हैं। कैसी बीबी, कहाँ के बच्चे, ये सब माया ठहरी। और ये जो भूषण आज इतना उछल रहा है वो भी किसी दिन इतना ही अकेला और असहाय अनुभव करेगा जितना कि आज तू कर रहा है। ठीक है, यशोधर बाबू बात आगे बढ़ाते, लेकिन उनकी घरवाली उन्हें झिड़कते हुए आ पहुंची कि क्या आज पूजा में ही बैठे रहोगे? यशोधर बाबू आसन से उठे और उन्होंने दबे स्वर में पूछा, मेहमान गए? पत्नी ने बताया, कुछ गए हैं कुछ हैं। उन्होंने जानना चाहा कि कौन कौन है। आश्वस्त होने पर कि सभी रिश्तेदार ही हैं, बचे हैं अब, तो वो उसी लाल गमछे में बैठक में चले गए जिसे पहनकर वो संध्या करने बैठे थे। ये गमछा पहनने की आदत भी उन्हें किशन दास से विरासत में मिली है और उनके बच्चे इसके सख्त खिलाफ हैं। Everybody gone, party over. Yashodhar Babu ने मुस्कुराकर अपनी बेटी से पूछा, अब गोया गमछा पहने रखा जा सकता है? उनकी बेटी झल्लाई, लोग चले गए, इसका मतलब ये थोड़ी है कि आप गमछा पहनकर बैठक में आ जाएं। बब्बा, you are the limit. बेटी, हमें जिसमें सजाएगी वही करेंगे ना, तुम्हारी तरह जीन पहनकर हमें तो सज आती नहीं। यशोधर बाबू की दृष्टि मेज पर रखे कुछ पैकेटों पर पड़ी, बोले, ये कौन भूले जा रहा है भाई? भूषण बोला, आपके लिए प्रेजेंट है, खोलिए ना। आह, इस उम्र में क्या हो रहा है प्रेजेंट व्रेजेंट, तुम खोलो, तुम ही इस्तेमाल करो बेटा तुम लोग। और इस तरह शर्मीली हंसी हंसने लगे यशोधर बाबू। भूषण सबसे बड़ा पैकेट उठाकर उसे खोलते हुए बोला, इसे तो ले लीजिए, ये मैं आपके लिए लाया हूँ, ऊनी ड्रेसिंग गाउन है। आप सवेरे जब दूध लेने जाते हैं बब्बा, फटा पुलोवर पहन के चले जाते हैं तो जो बहुत ही बुरा लगता है, आप इसे पहन के जाया कीजिए। बेटी पिता का पजामा कुर्ता उठा लाई कि इसे पहनकर गाउन पहने। थोड़ा सा ना नुक करने के बाद यशोधर जी ने इस आग्रह की रक्षा की। गाउन का सैश कसते हुए उन्होंने कहा, अच्छा तो ये ठहरा ड्रेसिंग गाउन, उन्होंने कहा और उनकी आंखों की कोर में ज़रा सी नमी चमक गई, अर्थात उनकी आंखों में आंसू आ गए। ये कहना मुश्किल है कि इस घड़ी उन्हें यह बात चुभ गई कि उनका जो बेटा ये कह रहा है कि आप सवेरे ड्रेसिंग गाउन पहनकर दूध लेने जाया करें, वह यह नहीं कह रहा कि दूध मैं ला दिया करूँगा या कि इस गाउन को पहनकर उनके अंगों में वो किशंदा उतर आया हुए।
जिसकी मौत जो हुआ होगा से हुई। क्योंकि हमेशा कुर्ते के साथ, पैजामा के साथ उन्होंने किशन दा को ये ड्रेसिंग गाउन पहने हुए देखा था, तो उनकी एक छवि थी। तो जब उन्होंने इसको पहना और उनके बेटे ने इसको दिया था, तो ये ये भी कारण हो सकता है कि उनके हृदय में एक भाव जागा, प्यार का, स्नेह का भाव जागा और उनकी आंखों में आंसू गए। दूसरा भाव ये भी हो सकता है कि उनको ये दर्द हुआ हो कि आज की पीढ़ी कैसी पीढ़ी है कि पैसे का गिफ्ट तो दे रही है, लेकिन सुबह सुबह मैं जाता हूँ सर्दी में दूध लाने, तो ये मेरा बेटा ये नहीं कह रहा है कि पापा सुबह सर्दी होती है, अब मैं दूध लाने जाया करूँगा। तो ये आपके ऊपर उन्होंने छोड़ दिया है कि आप सोचिए और आप इसको समझिए कि कैसे, किस कारण से इनकी आंखों में आंसू आ गए थे। तो इस तरह बच्चों ये पार्ट जो है ख़त्म होता है, देखिए, ठीक। अब यहाँ पर आपको एक चीज़ और समझना है, इसको कम से कम पढ़िए एक बार इस पार्ट को और समझने की कोशिश कीजिए, ठीक है। जो प्रश्न आएंगे इसमें से वो इसी तरह से आएंगे कि यशोधर बाबू का विरोधाभास क्या है, यशोधर बाबू का अंतर्द्वंद क्या है, उनके बच्चों से, उनकी बीबी से और उनके और यशोधर बाबू से मेल क्यों नहीं खाता है, ठीक है। और आगे हम दूसरे वीडियो में इसकी चर्चा भी करेंगे। तो अभी इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद बच्चों, thank you.